रादे किष्णा उन्नती किष्णा बुटीक में मैं आपका स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे 12 इंच की रादहरानी के लिए लेहंगा और ये वीडियो को पहला पार्ट है दूसरे पार्ट में हम चोली फुल वाजिक्वी और डुपट्टे बनाएंगे अगर आपको ये ड्रेस पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें आसा करती हूँ वीडियो को एक बार आप पूरा जरूर देखें ये दिखी हमने अस्तर लिया है लेहंगा के नीचे लगाने के लिए ये कपड़ा लिया है और गंजा का कपड़ा है ये इसकी चोड़ाई हमने साड़े साथ इंची रखे है लम्माई हमने इसकी 49 इंची रखिया 39 ये दिखी अस्तर के उपर हमने इस कपड़ी को उल्टा रख लिया है अब हम तीनों साड में इसके उपर सिलाई कर लेंगे ये दिखी तीनों साड की किनारी को हमसे लेंगे ये दिखी मैंने कपड़े को और अस्तर को सिल लिया है अब हमें इसको सीधा करेंगे यह दिखिए इस तरीके से मैं इसको सीधा कर लूँगी अगर आपको यह लेंगा पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शियर करें, कमेंट करें मेरे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब कर लें बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल पाए और यह वीडियो को पहला पाइटा है, दूसरे पार्ट में मैं रादा रानी की चोली, फुल वाजुकी और दो टूपटे बनाना सिखाऊंगी तो उस ब्याली वीडियो को पूरा जरूर देखना, तो चलिए हम बना ले जते हैं इसको, यह देखिए मैंने तीनों सैड में स्लाई कर लिए, अब हम बॉर्डर लगाएंगे इसकी उपर यह देखिए, बॉर्डर की चोड़ाई हमने तीन इंची रखे है, और लंबाई कपड़े के बड़ावरी है, ड्रेस की बड़ावर, तो चलिए मैं इसको फेले सिल लेती हूँ और इसके उपर हम लेस भी लगाएंगे, गोल्डन कलर की पत्ली वाली, तो चलिए हम लगा लेते हैं, इसके उपर लेस और बॉर्डर को भी सिल लेते हैं यह देखिए मैंने लेस लगा लिया है अब हम इसकी प्लेट बनाएंगे अब हम आपको कमर नापके बताते हैं कि हमारी रादा रानी की कमर की गुलाई कितनी है पॉने छेंची लेकिन हम इसको पूरा फेक्स छेंची की ड्रेस बना सकते हैं कमर की गुलाई के इसाब से यह मैंने बैल क्रो लिया है और बैल क्रो में से मैंने दो पीस कर लिया है बीच में से कट कर लिया इसको तो यह पतली हो गई है आदा इंची की यह देखिए हाड वाला हिस्सा है बैल क्रो का उसको मैं उपर की साइड में लगाऊंगी इस तरीके से चेक करके यह हमारा बैल क्रो उपर की साइड में आएगा और सॉफ्ट वाला हिस्सा है उसको हम नीचे की साइड में लगाएंगे ताके हमारे काना जी को चुबेना रादा जी को इदी की मैंने लगा लिया है इस तरीके से हम चुपकाएंगे लहेंगी को बंद कर देंगे यह देखिए यह मैंने कमबर पट्टी के लिए कपड़ा लिया है इसको मैंने फोल्ड करके सलाई कर लिया और मैंने आपको नाप के दिखा दिया इसको अब इस तरीके से हम ये पट्टी लगाएंगे ये देखिए मैंने कमर पट्टी को एक बार से ले आए अब हम इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे अपनी साड में और डोरी को बीच में रख देंगे कमर पट्टी के और इसको इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे ये देखिए और इसके उपर हम सिलाई कर देंगे ये देखिए हमारी रादा जी का लहेंगा बनके तयार है अगर आपको ये लहेंगा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें, कमेंट करें मेरे चैनल को अभी तक सस्क्राइब इन किया तो सस्क्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच पाए और मेरे चैनल उन्निती किष्णा क्रेशन को भी सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको पहुच पाए और छोटो लड़कोपल की ड्रेस की आप वीडियो उस पर देख सकते रादे किष्णा कर दो।